नमस्कार, VKB News के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज की हेडलाइंस पर।
Nagpur से लापता व्यक्ति की खापा में हत्या, पत्नी ने ही दी पति की हत्या की सुपारी। कॉरपोरेट अस्पताल के जैसे बनेगा मेडिकल अस्पताल का पेइंग वार्ड, छह मंजिला इमारत में होंगे हाईटेक पेइंग वार्ड। और रेमडेसिविर की कालाबाजारी करने वाले को पाँच साल की जेल, जिला सत्र न्यायालय ने दिया फैसला।
और अब खबरें विस्तार से। अजनी परिसर से लापता हुए एक व्यक्ति की खापा में हत्या किए जाने का सनसनीखेज खुलासा हुआ है। बताया जा रहा है कि पत्नी ने ही सुपारी देकर उसकी हत्या करवाई। पिछले पाँच दिनों से वह लापता था और अजनी थाने में उसके गुमशुदा होने की रिपोर्ट भी दर्ज करवाई गई थी। मंगलवार को खेकरा नाला परिसर में उसकी लाश मिली। इस मामले में दो आरोपियों को हुड़केश्वर पुलिस ने गिरफ्तार किया है।
पुलिस ने बताया कि मृतक सरस्वती पैलेस वंजारी नगर निवासी प्रदीप बागड़े हैं। पकड़े गए आरोपियों में पवन विट्ठल चौधरी और सुमित का समावेश है। प्रदीप नरेंद्र नगर परिसर में बिरयानी की दुकान चलाता था। जानकारी के अनुसार विगत 15 सितंबर को प्रदीप अपने घर से निकला था। 16 अगस्त को उसने अपनी पत्नी को फोन लगाया था। केवल 20 सेकंड के इस कॉल में प्रदीप की तरफ से कोई आवाज नहीं आई। इसके बाद प्रदीप का फोन बंद हो गया। परिजनों को चिंता होने लगी और दूसरे दिन अजनी थाने में प्रदीप के लापता होने की शिकायत दर्ज करवाई गई। पुलिस ने प्रदीप के नंबर का टॉवर लोकेशन खंगालना शुरू किया। उसका आखिरी लोकेशन खापा से 135 किलोमीटर दूर वरुण में था। मंगलवार की सुबह खापा पुलिस को जानकारी मिली कि खेकरा नाला परिसर में स्थित एक बड़े से पाइप में लाश पड़ी है। पुलिस मौके पर पहुंची तो लाश सड़ चुकी थी। कुत्तों ने लाश को खींचकर बाहर निकाल दिया था। जेब में पुलिस को ड्राइविंग लाइसेंस मिला, जिससे प्रदीप की पहचान हुई। इसी बीच पवन और सुमीत ने हुड़केश्वर थाने में सरेंडर किया। बताया जाता है कि प्रदीप की पत्नी सीमा ने ही दो लाख पचास हजार रुपए में सुपारी देकर उसकी हत्या करवाई है। इस मामले में और भी आरोपियों का समावेश हो सकता है। ग्रामीण पुलिस प्रकरण की जांच में जुटी है।
शासकीय वैद्यकीय महाविद्यालय व अस्पताल के पेइंग वार्ड में अक्सर वीआईपी लोगों को भर्ती किया जाता है। कोरोना काल में पेइंग वार्ड में डॉक्टरों सहित कुछ नेता भी भर्ती हुए थे, लेकिन मौजूदा पेइंग वार्ड काफी पुराना हो गया है। वही जगह है कि मेडिकल प्रशासन ने हाईटेक पेइंग वार्ड का प्रस्ताव तैयार किया है। इसमें कॉरपोरेट हॉस्पिटल की तरह super luxury super VIP room उपलब्ध होंगे। पेइंग वार्ड में भर्ती मरीजों के लिए अलग से डॉक्टरों की टीम लगाई जाएगी।
मेडिकल अस्पताल अगले वर्ष अपनी प्लेटिनम जुबली मनाएगा। हाईटेक पेडिंग वार्ड भी इसी का एक हिस्सा है। पुराने पेडिंग वार्ड के पास ही छह फ्लोर की नई इमारत बनाई जाएगी। इसमें कुल साठ कमरे उपलब्ध होंगे। सभी कमरों में प्राइवेट अस्पतालों जैसी सुविधा मिलेगी। इनके नाम भी अलग अलग रखे जाएंगे। VIP room, luxury room, super VIP room, इस तरह से नाम दिए जाएंगे। मेडिकल प्रशासन ने नए पेइंग वार्ड के लिए करीब 40 करोड़ रुपए का प्रस्ताव तैयार किया है। पालक मंत्री नितिन राउत ने इसके लिए हर संभव आर्थिक मदद का आश्वासन दिया। मेडिकल के अधिष्ठाता डॉक्टर सुधीर गुप्ता ने बताया कि प्रस्ताव तैयार कर लिया गया है। इसे प्रशासकीय मान्यता के लिए जिलाधिकारी को सौंपा जाएगा। मान्यता मिलने के बाद वैद्यकीय शिक्षा व अनुसंधान विभाग को भेजा जाएगा। नई इमारत में डॉक्टरों के अलग से कक्ष तैयार किए जाएंगे। वहीं एक प्रयोगशाला भी बनाई जाएगी। पृथक किचन सहित समूची व्यवस्था की पृथक रहेगी। इसके लिए मरीजों से शासकीय दरों में ही शुल्क लिया जाएगा। यदि कोई शासकीय सुविधा का लाभ प्राइवेट अस्पताल की तरह लेना चाहता है तो वह भर्ती हो सकेगा।
बैंकों के लिए चल अचल संपत्ति जब्त करने का काम करने वाले दो भाइयों ने प्लॉट बेचने के नाम पर लोगों को चूना लगाया। दोनों के षड्यंत्र का भाजपा के पदाधिकारी भी शिकार हुए। बताया जाता है कि चार लोगों से एक करोड़ चौसठ लाख रुपए लेकर आरोपी रकम पचा गए। प्रतापनगर पुलिस ने स्वागत सोसाइटी शंकर नगर निवासी रोहन कुमार सिंह की शिकायत पर मामला दर्ज किया है।
पुलिस ने बताया कि आरोपियों में आदिवासी सोसाइटी झिंगाबाई टाकली निवासी नरेंद्र राजेश वाहने और सत्यम अपार्टमेंट जाफरनगर निवासी विजय उर्फ नीलू राजेश वाहने का समावेश है। प्रकरण में नरेंद्र की पत्नी की भूमिका भी संदेहास्पद बताई जा रही है। आरोपियों की ठगी का शिकार हुए लोगों में भारतीय जनता युवा मोर्चा के शहर अध्यक्ष पारेंद्र पटले, रोजगार सेल के अध्यक्ष कुणाल पडोले और विपिन तेलगोटे का भी समावेश है। जानकारी मिली है कि और भी लोग पुलिस से वाहने बंधु की शिकायत कर सकते हैं। दोनों बैंकों के लिए सीजिंग का काम करते हैं। जो ग्राहक लोन की किस्तें नहीं भर पाते, उनकी संपत्ति जब्त करने का काम भी आरोपियों का है। अक्टूबर 2020 में आरोपियों ने रोहन को चार प्लॉट दिखाए। उन्होंने बताया कि चारों प्लॉट बैंक ऑफ बड़ौदा ने सीज किए हैं। जल्दी उनकी बिक्री की जाएगी। वे चाहे तो बैंक के अधिकारियों से सेटिंग करके कम दाम में प्लॉट मिल सकते हैं। रोहन को प्लॉट पसंद आ गए। आरोपियों ने ऑनलाइन सेल डील करवाने का भी आश्वासन दिया था। इसके लिए रोहन ने आरोपियों के खाते में बहत्तर लाख चालीस हजार रुपए आरटीजीएस कर दिए। बाद में रोहन ने बैंक में पूछताछ की। उन्हें पता चला कि आरोपी उन्हें बेवकूफ बना रहे हैं। रोहन ने पुलिस से शिकायत करने की चेतावनी देकर अपनी रकम वापस मांगी। आरोपियों ने 20 लाख रुपए लौटा दिए, लेकिन बाकी रकम देने में टाल मटोल करते रहे। इसी दौरान रोहन को पता चला कि आरोपियों ने जमीन दिलाने के नाम पर पारेंद्र पटले, कुणाल पडोले और विपिन तेलगोटे को भी चूना लगाया है।
कृषि उत्पन्न बाजार समिति कलमना चुनाव को लेकर कांग्रेस समर्थित सहकार पैनल की लिस्ट लगभग फाइनल हो गई है। अठारह लोगों का चयन सुनील केदार ने कर लिया है। अंतिम क्षणों में केवल एक दो नाम इधर से उधर हो सकते हैं, लेकिन सूची जारी नहीं की जा रही है। अंतिम समय में इन उम्मीदवारों को जानकारी दी जाएगी ताकि दूसरे दल इसका पूर्वानुमान न लगा सके। वहीं दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी को कैंडिडेट ढूंढने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाना पड़ा है।
उल्लेखनीय है कि कृषि उत्पन्न बाजार समिति कलमना के चुनाव 28 सितंबर को होने वाले हैं। चुनाव में सहकार पैनल से लड़ने वाले इच्छुक उम्मीदवारों को केदार पर पूर्ण भरोसा है। ग्रामीण क्षेत्रों में सहकारी ग्राम पंचायत वर्ग को लेकर ही चर्चाएं ज्यादा हो रही है, लेकिन एक बात आम है कि केदार जो बोलेंगे वह अंतिम होगा। कांग्रेस से चुनाव लड़ने वालों की कमी नहीं है। बताया जाता है कि एक एक पद से दस-दस उम्मीदवार सामने आ रहे हैं, लेकिन सभी ने अपना भरोसा केदार पर जताया है और उनके निर्णय को अंतिम मानकर चलेंगे। वहीं दूसरी ओर बीजेपी को उम्मीदवार चुनने के लिए काफी मशक्कत करनी पड़ रही है। कई कांग्रेस नेताओं पर भी डोरे डाले जा रहे हैं। सूत्रों की माने तो कुछ कांग्रेसी नेता चुनाव लड़ने के चक्कर में भाजपा में शामिल हो सकते हैं। इसका पूर्वानुमान कांग्रेस पहले लगा चुकी है, इसलिए इसे महत्व नहीं दे रही। बीजेपी के कई विधायक अलग-अलग जगहों से उम्मीदवार खोजने का काम कर रहे हैं और फोन कर चुनाव लड़ने के लिए कह रहे हैं। यहाँ पर भी अंतिम क्षणों में ही कुछ स्पष्ट हो सकता है। हिंगना एपीएमसी में बंग पैनल को बहुमत मिला था। बंग पैनल ने बीजेपी के कुछ उम्मीदवारों के लिए सीट छोड़ दी थी और बाद में दोनों दलों ने मिल बैठकर चुनाव पूर्ण करा लिया था। कलमना में भी इसी प्रकार की बातों को पुनः दोहराने के भी कयास लगाए जा रहे हैं।
रेमडेसिविर इंजेक्शन की कालाबाजारी के मामले में पकड़े गए आरोपी को अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश पीवी घुगे ने पाँच वर्ष कारावास की सजा सुनाई। दोषी करार दिया गया आरोपी समुद्रपुर वर्धा निवासी निखिल बलवंत डहाके बताया गया, जबकि उसके साथी उपलवाड़ी निवासी दीपक श्रीराम महोबिया और संजय शिवपाल यादव के खिलाफ आरोप सिद्ध नहीं होने के कारण उन्हें बरी किया गया।
25 अप्रैल 2021 की रात प्रतापनगर के थानेदार दिनकर ठोसरे और उनकी टीम ने निखिल को तीस हजार रुपये में रेमडेसिविर इंजेक्शन बेचते रंगे हाथ गिरफ्तार किया था। पकड़े जाने के बाद उसने अपने साथी दीपक और संजय का नाम बताया। उन दोनों की भी गिरफ्तारी हुई। दीपक और संजय मूलतः बैतूल के रहने वाले हैं। बीएससी नर्सिंग की पढ़ाई करने के बाद दोनों किंग्सवे अस्पताल में काम कर रहे थे, जबकि निखिल भी नर्सिंग की पढ़ाई कर चुका है। पीएसआई एसआई बारगल ने प्रकरण की जांच कर आरोप पत्र दायर किया। विशेष सरकारी वकील ज्योति वजानी अदालत के सामने 21 गवाहों के बयान दर्ज करवाए। अभियोजन पक्ष निखिल के खिलाफ धोखाधड़ी का आरोप सिद्ध करने में कामयाब हुआ। न्यायालय ने उसे दोषी करार देते हुए पाँच वर्ष कारावास और पाँच हजार रुपए जुर्माने की सजा सुनाई। बतौर पैरवी अधिकारी हेड कांस्टेबल किशोर ठाकरे और शेखर गायकवाड़ ने कामकाज संभाला।
तो वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
Love you.
बाय। सब जानना चाहते हैं। मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, 1 degree, 3 job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Break के बाद आपका स्वागत है। विधानसभा चुनाव के दौरान नामांकन पत्र के साथ जोड़े जाने वाले दस्तावेजों में गड़बड़ी और अधूरी जानकारी होने का हवाला देकर विधायक टेकचंद सावरकर का चुनाव रद्द करने की मांग को लेकर सुधाकर हटवार की ओर से हाईकोर्ट में चुनाव याचिका दायर की गई। इस पर लंबी सुनवाई के बाद न्यायाधीश पुष्पा गनेडीवाला ने याचिका के साथ जोड़े गए दस्तावेजों में वैध आंकड़ों और तथ्यों की कमी का हवाला देते हुए याचिका खारिज कर दी।
अदालत ने आदेश में कहा कि याचिकाकर्ता ने सावरकर का नामांकन अवैध रूप से स्वीकार किए जाने का आरोप तो लगाया, लेकिन इस संदर्भ में याचिका के आधार को पुख्ता करने के कोई भी तथ्य प्रस्तुत नहीं किए। इसे देखते हुए प्रतिवादी पक्ष की ओर से इसी स्तर पर याचिका को खारिज करने की मांग की गई है। नामांकन पत्र के साथ दिए गए शपथ पत्र में कई प्रकार की अधूरी जानकारी होने का आरोप तो याचिका में लगाया गया है, किंतु संविधान, प्रतिनिधि कानून या नियम या आदेशों के अनुसार किसका पालन नहीं किया गया, इसे लेकर किसी तरह का खुलासा नहीं किया गया है। प्रतिवादी पक्ष की ओर से याचिका के प्रत्येक मुद्दे का विस्तार से जवाब देते हुए कहा गया कि कानून के अनुसार कार्रवाई करने के लिए कोई भी पुख्ता जानकारी या दस्तावेज तक प्रस्तुत नहीं किए गए हैं। सुनवाई के दौरान भी इसके तथ्य पेश नहीं किए गए। याचिकाकर्ता की ओर से पैरवी कर रहे अधिवक्ता भांगड़े ने कहा कि गलत तरीके से नामांकन पत्र स्वीकृत किए जाने से वास्तविक रूप में चुनाव प्रभावित होने को साबित करना जरूरी नहीं है, जिसके लिए याचिकाकर्ता की ओर से सर्वोच्च न्यायालय द्वारा चुनाव याचिका पर दिए गए कुछ फैसलों का भी हवाला दिया गया। इसका निर्णय केवल सुनवाई के दौरान सबूतों को रिकॉर्ड करते समय अदालत द्वारा किया जा सकता है। संपत्ति के विवरण में देना बैंक का कर्ज बचा होने की जानकारी नहीं दिए जाने का हवाला याचिकाकर्ता की ओर से दिया गया, लेकिन ये जानकारी किस आधार पर गलत है, इसका खुलासा याचिकाकर्ता की ओर से नहीं किया जा रहा। इसी तरह से नामांकन पत्र भी अधूरा होने के कई पुख्ता सबूत या दस्तावेज उपलब्ध नहीं कराए गए हैं।
त्योहार के मौके पर परिवहन विभाग ने यात्रियों से दुगना किराया वसूलने वाली निजी यात्री बस संचालकों पर लगाम लगाने का फैसला किया है। क्षेत्रीय परिवहन अधिकारी खंडेराव देशमुख ने अतिरिक्त किराया होने पर कार्रवाई करने की चेतावनी दी है। उन्होंने कहा कि क्षेत्रीय परिवहन महामंडल द्वारा यात्रियों के लिए एसटी बस उपलब्ध है। यह सेवा प्रदान करते हुए निजी बसें भी इसी रूट पर चलती है, लेकिन यात्रियों से इन बसों में अधिक या दुगना तक अधिक किराया वसूलने की शिकायतें मिलती रहती है।
उल्लेखनीय है कि त्योहारों के सीजन में निजी बसों द्वारा मनमाना किराया वसूला जाता है। इस संबंध में लगातार शिकायतें मिल रही है। क्षेत्रीय परिवहन अधिकारी खंडेराव देशमुख ने कहा कि समान मार्ग पर चलने वाली एसटी बसों को देखते हुए सरकार ने 2018 में निजी बसों के लिए दरें तय की है, जो कि पीक सीजन के दौरान प्रति किलोमीटर किराए के 50 प्रतिशत से अधिक नहीं होंगे। इसी के अनुसार वातानुकूलित और वातानुकूलित बसों के लिए दरें निर्धारित की गई है। निजी बस मालिक यात्रियों से अधिक किराया वसूलते हैं। यदि ऐसी कोई शिकायत प्राप्त होती है और जांच सही साबित होती है तो लाइसेंसधारी को मोटर वाहन अधिनियम के तहत दंडित किया जाएगा। हालांकि निजी यात्री बस ऑपरेटरों से अतिरिक्त किराया वसूलने की शिकायतें मिलती है, इसलिए जहां से निजी बसें निकलती है वहां से किलोमीटर के हिसाब से किराया लिस्ट प्रकाशित की जाए।
संपूर्ण Nagpur जिले में पिछले सप्ताह से और गत दो दिनों से हो रही झमाझम बारिश से जिले के छोटे बड़े सभी डैम सहित नदी और नाले पानी से लबालब भर गए हैं। कई डैम तो अब ओवरफ्लो होने की कगार पर है। ऐसे में जिला आपदा व्यवस्थापन की ओर से नदी किनारे बसने वाले लोगों सहित डैम पर सेल्फी लेने वालों को भी सतर्कता की चेतावनी दी है। आने वाले दो दिनों में जिले के कुछ स्थानों पर अतिवृष्टि होने का भी अनुमान मौसम विभाग ने दर्शाया है।
बांधों में गिरने वाली बारिश का पानी और आसपास के क्षेत्र की नहरों से आने वाले पानी का प्रमाण बढ़ गया है। ऐसे में बाढ़ की संभावना को देखते हुए जिन डैम अथवा प्रकल्पों को दरवाजे हैं, उन दरवाजों को कभी खोले जाने की संभावना है। उसी प्रकार जिन प्रकल्पों को दरवाजे नहीं हैं और जिनकी जल संग्रहण क्षमता 100 प्रतिशत से अधिक होने पर नदी और नालों से बाढ़ का पानी बह सकता है, ऐसे में नदी किनारे बसे सभी नागरिकों को और किसानों को उनके खेत में रखे औजार सुरक्षित स्थान पर ले जाने की सलाह दी गई है। इसके अलावा नदी किनारे रहने वाले गांव के लोगों को नदी से या पुल से आवागमन करने वाले सभी लोगों को सतर्कता बरतने की चेतावनी भी दी गई है। जिले के लोअर वेना प्रकल्प के वड़गांव और नांद डैम के साथ साथ दरवाजे खोले गए, जिससे नदी का जल स्तर बढ़ गया है। मंगलवार की सुबह वड़गांव डैम के 1 से 20 में सात गेट 25 सेंटीमीटर खोले गए, तो शेड़ेश्वर के नंद डैम के पूरे सात दरवाजे 75 सेंटीमीटर खोले गए। इन डैमों का पानी छोड़ने से पानी नदी में जा रहा है, जिससे दोनों नदियां भरकर बहने लगी है। डैम का पानी छोड़ने से कलमना के बेला ग्राम और सिंगोरी का संपर्क टूट गया है।
वडगाव धरणाचे पाणलोट क्षेत्रात अतिवृष्टी झाल्यामुळे धरणामध्ये पाण्याचा एवा वाढलेला आहे. सद्यस्थितीत धरण चौऱ्याण्णव टक्के भरलेलं असून यावेळेसाठी सात गेट पंचवीस सेंटीमीटर उघडलेले असून पाण्याचा एवा पाच हजार नऊशे क्युसेक्स आहे. तसेच नान धरणामध्ये सुद्धा पाण्याचा एवा फार मोठ्या प्रमाणात येत असल्यामुळे तेथील पाच गेट पंच्याहत्तर सेंटीमीटरने व दोन गेट पन्नास सेंटीमीटरने उघडण्यात आलेले असून तेथील पाण्याचा एवा साधारणतः सोळा हजार क्युसेक्स आहे. सध्या तेथील परिस्थिती पूर्णपणे नियंत्रणात आहे.
बीते कुछ दिनों से जिले में लगातार भारी बारिश हो रही है, जिसके चलते कई इलाकों में फसलों को नुकसान पहुंचा है। किसानों की तत्काल मदद के लिए पशु संवर्धन मंत्री सुनील केदार ने संबंधित विभाग के अधिकारियों को पंचनामा शुरू करने का निर्देश बैठक में दिया। जिलाधिकारी कार्यालय में हुई बैठक में उन्होंने कहा कि फसल बीमा, सड़कों के नुकसान और घरों के नुकसान का भी सर्वेक्षण कर रिपोर्ट तत्काल पेश करें।
बीते तीन दिनों से जिले में लगातार हो रही बारिश के चलते सोयाबीन की तैयार फसल पर भी संकट आ गया है। कपास को भारी नुकसान पहुंचा है, तुअर भी बर्बाद हो गई है। अतिवृष्टि के कारण कपास के बोंड काले पड़ रहे हैं तो तुअर को भी भारी नुकसान पहुंचा है। केदार ने कहा कि तत्काल नुकसान का पंचनामा शुरू करना जरूरी है। इसके साथ ही रोड, घरों, पुलों के नुकसान का भी सर्वे कर रिपोर्ट तैयार करें। उन्होंने बैठक के दौरान ही राजस्व मंत्री बाला थोराट और मदद व पुनर्वास मंत्री विजय वडेट्टीवार से संवाद कर जिले की परिस्थिति की जानकारी दी। उन्होंने उनसे कहा कि जिला अधिकारी को उनके स्तर पर पंचनामा करने के संदर्भ में निर्देश जारी करें। जिले में बड़ी संख्या में किसानों ने फसल बीमा की प्रीमियम जमा किया है, जिसके चलते बीमा कंपनियों से समय पर मदद होनी चाहिए, ये सुनिश्चित करने का निर्देश उन्होंने जिला अधिकारी को दिया। जिला परिषद के अभियंता गनोरकर को ग्रामीण भागों में रोड के नुकसान के संदर्भ में पूरी आंकड़ेवारी प्रस्तुत करने का निर्देश उन्होंने दिया।
नियमों का उल्लंघन कर वाहन चलाने वालों के खिलाफ ट्रैफिक पुलिस ई चालान जारी कर रही थी, लेकिन अधिकांश चालक चालान का भुगतान नहीं कर रहे थे। ऐसे में पुलिस ने 26,412 वाहन चालकों को नोटिस जारी किया। 21 सितंबर तक चालान नहीं भरने पर 25 सितंबर को लोक अदालत में उपस्थित रहने के निर्देश दिए गए। पुलिस द्वारा नोटिस जारी किए जाने के बाद चार दिनों में 4,302 वाहन चालक जुर्माना भर चुके हैं।
डीसीपी ट्रैफिक सारंग आवाड़ ने बताया कि पुलिस सीसीटीवी कैमरों के जरिए यातायात नियमों का उल्लंघन करने वालों को ई चालान जारी करती है, लेकिन देखा जा रहा है कि लोग इसे लेकर गंभीर नहीं हैं और नियम तोड़ते जा रहे हैं। इसलिए हमने 1 मार्च से 31 अगस्त 2021 के बीच जारी किए गए ई चालान का भुगतान करवाने के लिए जिला विधि सेवा प्राधिकरण की मदद ली। चालान का भुगतान नहीं करने वाले 26,412 चालकों को नोटिस जारी किया गया था। नोटिस जारी होने के बाद बड़ी संख्या में वाहन चालक ट्रैफिक ऑफिस पहुंचकर चालान का भुगतान कर रहे हैं। शनिवार को 944, रविवार को 820, सोमवार को 1100 और मंगलवार को एक हज़ार तीन सौ चौवन चालकों ने अपना चालान भर दिया। अब भी चालान नहीं भरने वालों की संख्या काफी ज्यादा है। सभी वाहन चालकों को रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ई चालान की लिंक भेजी गई है। जिन लोगों को मैसेज नहीं मिले हैं वो महाराष्ट्र ट्रैफिक एप्लीकेशन पर जाकर अपने वाहनों के चालान चेक कर सकते हैं। चालान नहीं भरने वालों को महालोक अदालत में उपस्थित रहना होगा। जो लोग लोक अदालत में उपस्थित नहीं रहेंगे उन पर आगे कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
तो VKB News के प्राइम टाइम में अब तक के लिए इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB News. नमस्कार।